Welcome to my channel. आज मैं आपको ब्लाउज़ के बारे में थोड़ी सी जानकारी दूँगी और उसके साथ साथ मैं आपको ब्लाउज़ के tips भी बहुत सारे दूँगी। तो वीडियो आप पूरा देख लो ताकि आपको समझ में आ जाएगा और वीडियो पूरा देखने पर आपको ब्लाउज़ में पूरा जैसे मैं आपको बताऊँगी पूरे डिटेल्स में तो आपको समझ में आ जाएगा ब्लाउज़ की कटिंग कैसे करनी है। तो वीडियो आप पूरा देख लीजिए और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, जब भी हम ब्लाउज़ की मेजरमेंट लेते हैं तो ब्लाउज़ की मेजरमेंट लेते हैं तो यहाँ पे हमें पहले लंबाई नापनी पड़ती है। जब भी हम लंबाई लेते हैं लंबाई में हमें एक इंच प्लस करना पड़ता है। उसके साथ साथ हमें क्या करना पड़ता है, ब्लाउज़ का गला नापना पड़ता है। जितना हमारा गला है उससे थोड़ा सा कम आपको गला कम लेना है, ताकि जब भी हम गले की मार्किंग करेंगे, जैसे हमारा गला नौ इंच पे है तो हमें साढ़े आठ इंच ही लेना है, क्योंकि जब भी हम शोल्डर को ज्वाइन करेंगे, पूरा तैयार करेंगे, उसके बाद हम लास्ट में गला जो है वो तैयार कर लेते हैं। तो इससे जब हम शोल्डर को ज्वाइन करते हैं तभी आपको पाइपिंग लगाने से पहले यहाँ तक नाप लेना है और आपका कितना गला है वो चेक करके फिर आपको इसके ऊपर पाइपिंग लगानी है। तो आपका गला जो है वो यहाँ पे भी सिलाई में चला जाता है सिलने के लिए और आपका तैयार गला एकदम परफेक्ट निकलता है। इसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि क्या हो जाता है जब गला सिलने के बाद बड़ा हो जाता है या छोटा हो जाता है तो शोल्डर ज्वाइन करने के बाद हम जब पाइपिंग करते हैं लास्ट में तब आपको गला गला जो है वो नापना है। ये आपका बैक साइड का लंबाई में एक इंच और गले का मैंने आपको बता दिया है। उसके साथ साथ हमें क्या करना पड़ता है, जो शोल्डर है शोल्डर लेना पड़ता है। अभी यहाँ से ये जो स्लीव जॉइंट हुई है यहाँ से यहाँ तक आपको शोल्डर नापना है। ये पूरा शोल्डर नापेंगे, जितना हमारा शोल्डर आता है उसका हाफ आपको लेना पड़ता है। आपको ऐसा करना है, जैसे यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे छोटा गला होगा, छोटा गला मैं आपको बता देती हूँ शोल्डर के बारे में और गले के बारे में। छोटा नाप होगा, चेस्ट का पार्ट जो है वो कम होगा, नाप ब्लाउज का कम होगा, तो आपको सवा दो इंच पे गला रखना है और पाँच इंच पे शोल्डर रखना है। उसके बाद जब भी आपके गला मीडियम साइज यानी कि चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस इंच, चालीस इंच तक आप गला ढाई इंच पे रख सकते हैं और शोल्डर साढ़े पाँच इंच पे रख सकते हैं। उसके आगे आपको क्या करना है, जैसे जब भी हम ब्लाउज यहाँ पे गले का नाप लेंगे तो ढाई इंच पे ही गला रखना है, आपको पौने छः, छः इंच इस तरह से शोल्डर को बढ़ाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, चेस्ट का नाप लेना है। यहाँ से यहाँ तक हम क्या करते हैं, चेस्ट का नाप लेते हैं। चेस्ट का वन फोर्थ प्लस हमें डेढ़ इंच लेना पड़ता है, क्योंकि जब हम नया नए सिलने वाले होते हैं उनके लिए दो इंच मैं बताऊंगी, क्योंकि जो कपड़ा जो है नए सिलने वाले क्या करते हैं, कपड़ा जो है वो थोड़ा सा कम क्वालिटी का यूज़ करते हैं। इससे क्या हो जाता है, एक बार भी हम सिलाई खोलते हैं तो वहाँ पे उसके धागे निकल जाते हैं। अभी जैसे गलत हो गया, जैसे हमने कटोरी का पार्ट ज्वाइन किया या स्लीव ज्वाइन की तो उसके धागे निकल जाते हैं। इसमें हमें धागे निकलते हैं तो हम फिर वो थोड़ा सा हल्का सा कट कर लेते हैं तो वो हमारी लंबाई में या कटोरी के पार्ट में वो कम पड़ जाता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चेस्ट में दो इंच लेना है, जो नए सिलने वाले हैं उनके लिए बोल रही हूँ। और कमर में जैसे चेस्ट में हमने दो इंच लिया है तो यहाँ पे भी आपको दो इंच लेना है। उसके बाद यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पे हमारा आर्मोल जो है, आर्मोल कैसे निकालते हैं, ये जो आर्मोल है, अभी वो वीडियो को आप पूरा देख लो, पूरा मैं डिटेल्स में आपको बताऊंगी। जो भी नए सिलने वाले हैं, जो उनका भी जो समझ में नहीं आता है, तो आप इस वीडियो में बहुत सारे tips आपको मिल जाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे जो आर्मोल होता है, पहले तो हमें लंबाई नापनी है, उसमें हम एक इंच प्लस करते हैं और आर्मोल जो है यहाँ से यहाँ तक क्या करना है, आपको नापना है। इसमें आपको आधा इंच प्लस करना है। जैसे यहाँ पे जितना आपका सिलाई में जाता है और यहाँ पे आपका सिलाई में जो जाता है वहाँ पे आपको ये काउंट करना है। जैसे ये आठ इंच है तो हमें साढ़े आठ इंच लेना है। साढ़े आठ इंच लेना है तो यहाँ पे हमारी लंबाई जैसे चौदह इंच है तो हमें पंद्रह इंच लेनी है। और नीचे के साइड से यहाँ तक आपको क्या करना है, जैसे ये साढ़े आठ इंच है तो नौ इंच रखना है, आठ इंच है तो साढ़े आठ इंच लेना है। यहाँ पे इसका मेजरमेंट लेना है यहाँ से यहाँ तक। और जैसे आठ इंच आया तो साढ़े आठ इंच पे आपको नीचे से यहाँ तक आपको मार्किंग करनी है। ऊपर का जो पार्ट रहता है ये हमारा आर्मोल निकल जाता है। आर्मोल निकल जाता है, उसके साथ हमें क्या करना पड़ता है, कमर का नाप लेना पड़ता है, क्योंकि जब हम आर्मोल की गोलाई देते हैं वो कमर के हिसाब से देते हैं। जब हम आर्मोल की गोलाई देते हैं, जब हमारा तीस कमर का नाप होगा, तीस इंच का कमर होगा, तो उससे हमें क्या करना पड़ता है, जो आर्मोल की गोलाई होती है फ्रंट साइड की देनी पड़ती है हमें एक इंच पे और बैक साइड की देनी पड़ती है हमें डेढ़ इंच पे। जब हम तीस इंच का आर्मोल होगा तब, जैसे अट्ठाईस इंच होगा, उनतीस इंच होगा, साढ़े उनतीस इंच होगा, तो आपको क्या करना है, एक इंच और डेढ़ इंच पे लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कमर का नाप जो हमारा तीस से आगे होगा तो यहाँ पे आपको गोलाई जो है वो बदलनी है। जैसे यहाँ पे हमारी फ्रंट साइड की आएगी डेढ़ इंच पे और बैक साइड की आएगी दो इंच पे, इसका आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे आपको कटोरी का जो पार्ट निकलता है, जो हमारी पहले बेसिक कटोरी निकलती है, तो जितना हमारा शोल्डर आता है उसके बिल्कुल सामने यहाँ पे एक मार्किंग कर लेते हैं, तो वो हमारी बेसिक कटोरी निकल जाती है। बेसिक कटोरी निकल जाती है, आप चाहे तो इसके ऊपर भी बढ़ा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो कटोरी के साइड का पार्ट है उसे आपको इस तरह से रखना है और यहाँ पे आपको एक सीधी लाइन पहले निकालनी है और यहाँ पे एक राउंड शेप देना है। कटोरी का राउंड शेप देने के बाद यहाँ पे आपको जो कटोरी बेसिक कटोरी है उसका सेंटर आपको निकालना है। सेंटर निकालने के बाद यहाँ पे आपको नीचे के साइड में टक्स पॉइंट के लिए डेढ़ इंच लेना है। यहाँ से यहाँ तक डेढ़ इंच लेंगे, यहाँ से यहाँ तक फिर से आपको डेढ़ इंच लेना है। डेढ़ इंच लेने के बाद ये कटोरी का पार्ट कितना है, जैसे छः इंच है, उसका हमें तीन इंच लेना है, तो इसके आगे आपको तीन इंच लेना है। तीन इंच लेने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे तो ये सिलाई में चला जाएगा और जितना हमारा कटोरी का पार्ट है, जैसे डेढ़ डेढ़ इंच जो है वो कटोरी में चला, टक्स पॉइंट में चला जाएगा और जो कटोरी का फुल पार्ट जैसे छः इंच है और तीन इंच आता है तो पूरा यहाँ पे भी तीन इंच आएगा और इस साइड में तीन इंच आएगा और यहाँ पे हमारा टक्स पॉइंट डेढ़ इंच, डेढ़ डेढ़ इंच का आएगा। तो जैसे इस साइड में हमने जितना आता है, जैसे पौने दो इंच आया तो यहाँ पे भी पौने दो इंच लेना है और यहाँ पे गले के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा बढ़ा के यहाँ पे आपको इस तरह से कटोरी को बढ़ाना है। इस इस साइड में भी आपको सिलाई मार्किंग लेके थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक आपको क्या करना है, क्रॉस में आपको यहाँ से यहाँ तक यानी कि मार्जिन तक, ये देखिए यहाँ तक यानी कि जब हम कटिंग करते हैं ब्लाउज़ की तब आपको पता चल जाएगा यहाँ से यहाँ तक आपको क्रॉस में आर्मोल नापना पड़ता है। क्रॉस में जब हम आर्मोल नापते हैं, जितना हमारा आर्मोल आता है उसमें आपको आधा इंच प्लस करना पड़ता है, वो निकलती है स्लीव्स की चौड़ाई। वो यहाँ पे हमारी ये जो स्लीव्स की चौड़ाई आती है वो स्लीव्स की चौड़ाई निकलती है। उसमें यहाँ पे हमारी लंबाई जो है, लंबाई जो है जैसे अस्तर का ब्लाउज़ होगा तो आधा इंच या पौन इंच आप मिला सकते हैं, लेकिन नॉर्मल ब्लाउज़ होगा तो उसमें आपको डेढ़ इंच लेना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने पूरा डिटेल्स में आपको कटोरी के बारे में, कटोरी के ब्लाउज़ के बारे में आपको बताया है। आप चाहे तो इसमें जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। और क्रॉस पट्टी जो है वो चार इंच की इस साइड में और तीन इंच की इस साइड में रखनी है। तो फिटिंग की तो सिलाई मैंने आपको फिटिंग का वीडियो भी मैंने आपको अपलोड किया हुआ है, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। जिनको भी नहीं आ, मिलेगा तो मैं फिर से चाहिए तो आपको अपलोड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ब्लाउज़ की पूरी डिटेल्स मैंने आपको बताई हैं और बहुत सारे टिप्स भी मैंने आपको दिए हैं। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.